जी फ्रेंड्स, जब भी उस डॉक्यूमेंट की बात होती है तो इट मीन्स कि आपके किसी ऑपरेशन में, किसी टेस्ट में नॉन कन्फर्मिटी आई है, यानी आपका कोई ना कोई टेस्ट फेल हो रहा है, यानी जो स्पेसिफिकेशन से आउट हो गया। तो उस बेसिकली जिसको हम कॉमनली डबल ओ एस भी कहते हैं और out of specification ये कहलाता है। नेम से जाहिर है कि यानी आपका टेस्ट कोई स्पेसिफिकेशन से आउट हुआ है। देखिए इसके, इसको इन्वेस्टिगेट करने के दो फेज़ होते हैं। फेज़ वन होता है, फेज़ टू होता है। फेज़ वन में आप प्रीलिमिनरी एक्शन लेते हैं, यानी आप ये चेक कर रहे होते हैं इनिशियली कि जो टेस्ट परफॉर्म किया है, जिसने एनालिस्ट जो परफॉर्म किया है, उसके सारे इनिशियली क्या एक्टिविटीज़ हो सकती है पॉसिबल, वो चीज़ें चेक की जाती है। आज की इस वीडियो में ये देखेंगे कि उसकी प्रीलिमिनरी एक्शंस हम क्या लेते हैं। आगे चलने से पहले आप देख रहे हैं मेरा चैनल वॉइस ऑफ kayani और मैं सफदर खान kayani। चैनल पर न्यू है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि टेक्निकल वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड्स चलते हैं हम फेज वन की बात करते हैं। तो देखिए जब भी कोई oos आ जाए तो सबसे पहले एक इनिशियल स्टेज पे आपकी एक टीम बिल्ड होती है, यानी आपका सेकंड एनालिस्ट भी हो सकता है, आपका सब ऑर्डिनेट भी हो सकता है, आपका सीनियर बॉस या इंचार्ज वो भी हो सकता है। इस पर होता क्या है, सबसे पहले देखा जाता है कि जिस एनालिस्ट का टेस्ट परफॉर्म ये हो गया उससे डिस्कशन की जाती है कि आया आपने टेस्ट परफॉर्म कैसे किया है, यानी उससे सारे स्टेप्स पूछे जाते हैं, आपने क्या क्या किया और कैसे किया। नंबर दो स्टेज पे जो सैंपल उसने टेस्ट किया उसको देखा जाता है कहीं उसने सैंपल गलत तो नहीं पिक कर लिया, यानी सैंपल रिक्वायर्ड कुछ था, कोई दूसरा सैंपल तो नहीं ले लिया। नंबर तीन स्टेज पे जो वो सैंपल उसने किया है, उसका सैम्पलिंग की है, उसके सैम्पलिंग का स्टेटस चेक किया जाएगा, कहीं सैम्पलिंग करने में गलती तो नहीं कर दी, चाहे रॉ हो या फिनिश का कोई भी सैंपल हो, क्या उसने सैंपल सही तरीके से किया, कंटेमिनेशन तो नहीं हुई। नंबर चार ये कि जो उसकी कैलकुलेशन थी उसको चेक किया जाएगा, देखा जाएगा कि उसने कहीं कैलकुलेशन में मिस्टेक तो नहीं की। फॉर एग्जांपल एस्टे का टेस्ट था या कोई भी आ, किसी भी लेवल का टेस्ट था, उस डॉक्यूमेंट में उसको चेक किया जाएगा कि कहीं उसकी कैलकुलेशन में मिस्टेक तो नहीं। नंबर पाँच ये कि जो उस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए उसको केमिकल रिक्वायर्ड थे, जो भी वट एवर केमिकल था उस टेस्ट के अंदर ए एक्स वाई जी जो भी केमिकल यूज हुए उनका स्टेटस भी चेक होगा कि कहीं कोई एक्सपायर केमिकल तो यूज नहीं कर दिया। नंबर छः ये कि जो केमिकल के साथ अगर फैक्टर रिक्वायर्ड था तो फैक्टर भी चेक होगा कि कहीं कोई फैक्टर एक्सपायर तो नहीं था, फैक्टर की वैलिडिटी ख़त्म तो नहीं हो गई थी। नंबर सेवन ये है कि जो उस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए इंस्ट्रूमेंट यूज़ हुए, जो जो इंस्ट्रूमेंट उसने यूज़ किए उनका स्टेटस चेक होगा कि कहीं जो इंस्ट्रूमेंट उसने यूज़ किया, लेट सपोज मेल्टिंग पॉइंट था या पीएच मीटर था या कोई स्पेक्ट्रो का इंस्ट्रूमेंट यूज़ हुआ, उनकी कैलिब्रेशन ड्यू तो नहीं थी। नंबर सेवन ये। नंबर एट के इन दी एंड मैं आपको बात कर दूँ कि ये सारे पॉइंट डिस्कस करने के बाद फिर आप जाते हैं फेज टू में, जिस पे आप फर्दर फिर टेस्ट परफॉर्म करते हैं और डॉक्यूमेंटेशन वर्क करते हैं, फिर पैरेलल लगाते हैं। वो सारे स्टेप हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you for watching.